Hey guys, welcome back to my channel Happy Hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज की recipe में हम बनाने वाले हैं एकदम चटपटे Dum Aloo, और वो भी हलवाई स्टाइल में। जितना खाने में ये स्वाद होता है उससे कई ज़्यादा इजी होता है इसको बनाना। तो चलिए इन चटपटे से Dum Aloo Ki Recipe स्टार्ट करते हैं। तो Dum Aloo को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छोटे साइज़ के आलू ले लिए हैं। तो ये करीब 200 ग्राम के करीब आलू हैं और इनको मैंने पहले एक साफ़ पानी से वॉश कर लिया है। अब हम इसको पील कर लेंगे। इसका छिलका जो है हमने पूरा निकाल लेना है। तो अच्छे से इन आलूओं को हम पील कर लेते हैं। तो देखिए मैंने सारे आलूओं को पील कर लिया है और एक बार इनको फिर से वॉश कर लिया है। तो अब हमने क्या करना है, एक फोक की मदद से हमने इस तरह से इसमें होल्स कर लेने हैं। इससे क्या होगा ना, जब हम इन्हें पकाएंगे तो जो ग्रेवी और मसाले का टेस्ट होता है ना, वो इसके अंदर तक चला जाएगा। अंदर से आलू फीका फीका नहीं लगेगा। अगर आपके घर में बड़े साइज़ में आलू हो तो आप उनको पीसेस में कट करके भी बना सकते हैं। तो इस तरह से फोक से कर सकते हैं या फिर आप नाइफ़ से भी इसमें अच्छे से होल कर सकते हैं। बहुत इजीली नाइफ़ से भी इसमें बहुत अच्छे से कट्स लग जाते हैं। आलूओं को पील करने के बाद ही आपने इनको वॉश कर लेना है। अगर आप इनमें कट्स लगाने के बाद इनको वॉश करेंगे ना, तो जब हम इनको करेंगे फ्राई तब इसमें से बहुत ज़्यादा पानी जो होता है तड़क जाता है। तो हमने इसको पहले वॉश कर लेना है। तो Dum Aloo के लिए इन आलूओं को हमने फ्राई करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे सरसों के तेल को गरम कर लिया है और अब इसमें हम ये आलूओं को ऐड कर देंगे। तो ये सारे आलू मैं इसमें डाल रही हूँ। सरसों के तेल में अगर आप इसमें को बना रहे हैं तो पहले तेल को बहुत अच्छे से पका लें, क्योंकि सरसों के तेल में बहुत स्मेल आती है अगर कच्चा रह जाता है। इसीलिए इस ऑयल को पहले हमने अच्छे से पका लिया था। और अब हमने इन आलूओं को मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेना है जब तक ये अच्छे गोल्डन फ्राई नहीं हो जाते और ये आलू जो है अच्छे से पक नहीं जाता, तब तक हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो आलू जब तक हमारे फ्राई हो रहे हैं, मैंने यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च ले ली है साबुत। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च है तो बहुत ही बढ़िया, और अदरवाइज़ नहीं है तो आप इन्हीं मिर्च को यूज़ कर सकते हैं। अब मैं क्या कर रही हूँ, इसका तीखापन कम करने के लिए इसके बीज जो हैं वो अंदर से निकाल ले रही हूँ। तो ये सारी मिर्चों के बीज मैंने निकाल दिए हैं। अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर रही हूँ, जिससे कि ये अच्छी सॉफ्ट हो जाएंगी। और अब हमने इसको पाँच से छः मिनट के लिए इसी तरह से गर्म पानी में भिगो के रख देना है। तो देखिए यहाँ आलू जो हैं हमारे अच्छे फ्राई होने स्टार्ट हो गए हैं, अच्छी कोटिंग इनके ऊपर होने लगी है एक गोल्डन कलर की। बट अभी क्या है ना, ये बाहर से हमको ऐसे गोल्डन दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अंदर से जो है ये अभी कच्चे होंगे। तो इनको अभी हमने और तीन से चार मिनट अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो देखिए ये आलू जो है अच्छे ब्राउन हो गए हैं और अच्छी तरह से ये पक गए हैं, ऐसा लग भी रहा है। तो इनको चेक कर लेंगे हम। तो आप क्या करें, एक नाइफ़ की मदद से इसको चेक कर लें कि ये अंदर से पके हैं या नहीं। तो देखिए नाइफ़ जो है इजीली इसके अंदर जा रहा है। तो ये आलू जो है वो पक गए हैं। अब हम इन्हें और फ्राई नहीं करेंगे और इनको निकाल लेंगे एक प्लेट में।
तो अब हमने क्या करना है, जो ये कढ़ाई में ऑयल था उसमें से मैंने बाकी ऑयल निकाल लिया है और थोड़ा सा ऑयल जो हमें ग्रेवी के लिए चाहिए उतना ऑयल मैंने इसमें छोड़ दिया है। तो दो बड़े चम्मच ये ऑयल है, हम ज़्यादा ऑयल इसमें यूज़ नहीं करेंगे। तो अब हमें Dum Aloo की ग्रेवी के लिए एक पेस्ट बना के तैयार करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके लिया है। और साथ ही यहाँ पे मैंने बीस कलियाँ लिए हैं लहसुन की। ये मैंने छोटा वाला लहसुन यहाँ पे यूज़ किया है क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इस लहसुन को भी इसी में ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा अदरक। तो यहाँ पे मैंने इस अदरक को भी ऐड कर दिया है और साथ ही इसमें ऐड करेंगे जो हमने मिर्च को भिगो के रखा था ना तो पानी के साथ ही हम इसको ऐड कर देंगे क्योंकि इस पेस्ट को बनाने के लिए ना थोड़ा सा पानी भी हमें ऐड करना पड़ेगा। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े साइज़ के टमाटर कट किए हुए, इनको मैंने रफली चॉप किया हुआ है। अब हमने क्या करना है, इनका पेस्ट बना लेना है एकदम बढ़िया सा, इसको अच्छे से ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेंगे। कढ़ाई में हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। तो खड़े मसालों में मैंने यहाँ पे लिया एक चम्मच जीरा, दो तेज पत्ता, थोड़ी सी दालचीनी, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, काली मिर्च और तीन लौंग। अब हम इसको डाल देंगे इस ऑयल में। गैस की फ्लेम को हमने यहाँ पे लो कर लिया है ताकि ये मसाले जले नहीं। तो इसको हम अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। और एक मिनट बाद मैं यहाँ पे थोड़ी सी हींग ऐड कर रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट और हम इस मसालों को भून लेंगे। ये मसाले जो हैं अच्छे से भुन गए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे क्या होगा ना, कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। तो हमने पहले ही कश्मीरी लाल मिर्च को डाल दिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने टमाटर और प्याज का प्यूरी बना के तैयार किया था, तो वो सारा प्यूरी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से हमने इसको पका लेना है। तो दो मिनट के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ और करीब आधा चम्मच यहाँ पे ऐड करेंगे जीरा पाउडर। और अब इन मसालों को हमने अच्छे से इस ग्रेवी में मिक्स कर लेना है। तो इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसको ढककर सात से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो सात से आठ मिनट हो गए हैं और जो ये ग्रेवी है हमारी अच्छी पक गई है। बट अभी क्या है ना, इसमें से ऑयल रिलीज़ नहीं हुआ है। तो जब तक ग्रेवी में से ऑयल रिलीज़ ना होने लगे तब तक क्या होता है ना, ग्रेवी अच्छे से पकती नहीं है। तो अभी हमने इसको क्या करना है, थोड़ा सा और पका लेना है। या तो आप ढककर पका लीजिए या फिर इसी तरह से आप इसको बीच बीच में चलाते हुए थोड़ी देर और पका लें। तो देखिए ग्रेवी जो है मैंने और चार से पाँच मिनट इसको पका लिया है और अब इसने ऑयल रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। तो अब हम इसको और नहीं पकाएंगे और यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे पानी।
तो डेढ़ ग्लास के करीब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। तो पहले आप एक ही ग्लास इसमें पानी ऐड करें। अगर आप इतनी ही क्वांटिटी में इस सब्ज़ी को बना रहे हैं तो देख लेंगे उसके बाद हम कि ग्रेवी की थिकनेस क्या है। तो अभी जो है ये ग्रेवी मुझे थोड़ी सी थिक लग रही है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ। तो टोटल हमने यहाँ पे डेढ़ ग्लास इसमें पानी ऐड किया है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हमने इसको एक बॉयल आने तक पका लेना है। तो ये ग्रेवी में जो है बॉयल आ गया है। अब हमने क्या करना है, जो आलू हमने फ्राई करके रखे हुए थे उन सारे आलूओं को हमने इस ग्रेवी में ऐड कर देना है। तो ग्रेवी में आलू को ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नमक। तो स्वाद अनुसार हम इसमें नमक ऐड करेंगे। और अब हमने क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद
हमने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। तो 10 मिनट हो गए हैं और प्लेट हटा के चेक कर लेते हैं। तो देखिए आलू जो हैं बहुत अच्छे से पक गए हैं और ग्रेवी में थिकनेस भी देखिए कितनी अच्छी आ गई है और एकदम परफेक्ट इसकी ग्रेवी बनके तैयार हुई है। तो अब हम चेक कर लेते हैं कि आलू अच्छे से अंदर से गला है कि नहीं। तो देखिए कितने अच्छे से ये कट हो रहा है, एकदम सॉफ्ट, एकदम पक के ये तैयार है। तो ये Dum Aloo जो है पक के तैयार हैं। थोड़ा सा इसमें धनिया डाल लेंगे। तो हरा धनिया डाल के इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं और ये जो बढ़िया से Dum Aloo हैं हमारे बनके बिल्कुल तैयार हैं। तो अगर आपको मेरी ये Dum Aloo Ki Recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पर मिलने वाली है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy Hours में नई recipe के साथ। Thanks for watching.